Chanakya IAS Academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं पुरी जगन्नाथ मंदिर और इसके खजाने के बारे में। ओडिशा में जगन्नाथ मंदिर के खजाने को खोलकर उसकी पूरी जांच कराने की पुरानी मांग फिर से उठ रही है। ये रत्न भंडार पूरे तीन दशकों से बंद है और विधानसभा चुनाव से पहले इस मुद्दे को बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही उठा रही हैं। आखिर इस रत्न भंडार के इतने सालों से बंद रहने के पीछे का क्या रहस्य है और अभी ही इसे खोलने की बात क्यों हो रही है? तो चलिए इसमें सबसे पहले देखते हैं पुरी जगन्नाथ मंदिर के बारे में। ओडिशा में स्थित जगन्नाथ मंदिर को हिंदुओं का प्रमुख तीर्थ स्थल कहा जाता है। हिंदू धर्म में इन चार धामों को सबसे ज्यादा महत्व दिया गया है। इनमें बद्रीनाथ, द्वारिका, रामेश्वरम और पुरी शामिल है। कहा जाता है कि इन्हीं चार धामों में एक जगन्नाथ मंदिर की ऐसी कई विशेषताएं हैं जो इसे सबसे अलग बनाती हैं। इस मंदिर का निर्माण बारहवीं शताब्दी में गंग राजवंश के प्रसिद्ध राजा अनंत वर्मन चोड़ गंग देव द्वारा किया गया था। जगन्नाथ मंदिर के पास उड़ीसा में साठ हजार चार सौ छब्बीस एकड़ जमीन है और छह राज्यों में तीन सौ पिचानवे पॉइंट दो एकड़ जमीन है। इन छह राज्यों में पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ और बिहार शामिल हैं। जगन्नाथ मंदिर से जुड़ी ऐसी कई कहानियां हैं जो दशकों से रहस्य बनी हुई हैं। इस मंदिर को लेकर मान्यताएं भी बहुत हैं। जब भगवान विष्णु चारों धाम पर बसे तो सबसे पहले बद्रीनाथ गए, वहां पर उन्होंने स्नान किया। इसके बाद वो गुजरात के द्वारिका गए और वहां कपड़े बदले। द्वारिका के बाद उड़ीसा के पुरी में उन्होंने भोजन किया और आखिर में उन्होंने तमिलनाडु के रामेश्वरम में विश्राम किया। पुरी जगन्नाथ मंदिर के रत्न भंडार की अगर बात करें तो रत्न भंडार जगन्नाथ मंदिर के तहखाने में स्थित है। इस भंडार घर के भी हिस्से हैं, एक बाहरी और एक भीतरी। एक कक्ष में देवताओं यानी भगवान जगन्नाथ, देवी सुभद्रा, बलभद्र द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले आभूषणों का संग्रह रखा हुआ है और दूसरे कक्ष में आभूषण के कई टुकड़े रखे गए हैं। भंडार के दूसरे कक्ष में खाने पीने के बर्तन भी रखे गए हैं। कहा जाता है कि ये आभूषण बारहवीं सदी के बने आभूषण हैं, जब राजाओं और भक्तों ने उन्हें मंदिर में चढ़ाया होगा। अगर भंडार गृह के अंदर के खजाने की बात करें तो अप्रैल 2018 को इस खजाने के बारे में बताते हुए पूर्व कानून मंत्री प्रताप Jana ने विधानसभा में कहा था कि साल 1978 में रत्न भंडार में 12,831 भारी सोने के आभूषण थे। इन आभूषणों पर कई तरह के कीमती पत्थर लगे हुए थे। साथ ही भंडार में बाईस हजार एक सौ तिरपन चांदी के बर्तन और अन्य चीजें भी शामिल हैं।
अगर बात करें कि ये मंदिर कब खोला जाता है या इस रत्न भंडार को कब खोला गया है, तो आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार आखिरी बार ये रत्न भंडार साल 1978 में 13 मई से 23 जुलाई के बीच में खोला गया था। उस वक्त इस कमरे में मौजूद चीजों की जानकारी दी गई थी। इस दरवाजे को एक बार फिर से साल 1985 के 14 जुलाई को खोला गया, लेकिन इस बार इसके अंदर क्या है इसकी कोई जानकारी आधिकारिक तौर पर अपडेट नहीं की गई। ओडिशा के जगन्नाथ मंदिर के तहखाने में स्थित भंडार घर को खोलने के लिए ओडिशा सरकार से अनुमति लेनी पड़ती है। साल 2018 में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के कहने पर ओडिशा के हाई कोर्ट ने इसे खोलने का आदेश दिया था। हालांकि इसकी प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाई। इस प्रक्रिया के पूरे नहीं होने की वजह बताई गई कि यहाँ के चैम्बर की चाबी नहीं मिल रही है। नियम के अनुसार भंडार गृह के कक्ष की चाबी पूरी कलेक्टर के पास होती है। साल 2018 में जब चाबी नहीं मिलने की बात कही गई तो उस वक्त कलेक्टर अरविंद अग्रवाल के पास ये थी। हालांकि इसके पास चाबी नहीं होने की बात ने साल 2018 में काफी बवाल भी मचा दिया था। मामला इतना ज्यादा बढ़ गया था कि इस मामले में मुख्यमंत्री नवीन पटनायक को दखल देना पड़ा था। उन्होंने इस पूरे मामले की तहकीकात का आदेश भी दिया था। सीएम के आदेश के बाद कलेक्टर के पास चाबी की जानकारी नहीं होने को लेकर जांच कमेटी बिठाई गई थी। लगभग दो हफ्तों बाद इस कमेटी ने बताया कि उन्हें एक लिफाफा मिला है जिस पर लिखा है भीतरी रत्न भंडार की डुप्लीकेट चाबियां। इस लिफाफे के साथ ही इस कमेटी ने लंबी चौड़ी रिपोर्ट भी दी थी, लेकिन इसमें क्या लिखा गया है ये कभी भी सार्वजनिक नहीं हो पाया। अब एक बार फिर से एएसआई सक्रिय है। एएसआई ने अगस्त 2022 में रत्न भंडार घर के कमरे को खोलने की अनुमति मांगी थी। एएसआई ने इस संबंध में जगन्नाथ मंदिर प्रशासन को पत्र भी लिखा था, लेकिन किसी कारणवश इस भंडार गृह को खोलने की अनुमति नहीं मिल पाई। अब इस साल इस भंडार घर को खोलने की लगातार हो रही इस मांग के बीच मंदिर प्रबंधन समिति ने अगस्त में ही रथ यात्रा 2024 के दौरान रत्न भंडार को खोलने की बात कह दी है। अब हम बात करेंगे रथ यात्रा के बारे में। ओडिशा में हर साल निकाले जाने वाली जगन्नाथ रथ यात्रा प्रदेश का सबसे महत्वपूर्ण आयोजनों में से एक है। इस यात्रा के दौरान भव्य जुलूस निकाले जाते हैं। देवताओं को सजाकर रथों पर रखा जाता है, जिन्हें हजारों भक्त पुरी की सड़कों से खींचते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस रथ यात्रा में भाग लेने, रस्सियों को छूने या इस यात्रा के दौरान देवताओं के दर्शन करने से अपार आशीर्वाद मिलता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार एक बार भगवान जगन्नाथ की बहन ने अपने भाई से नगर देखने की इच्छा जाहिर की थी। बहन की इच्छा पूरी करने के लिए जगन्नाथ जी और बलभद्र अपनी बहन सुभद्रा के रथ पर बैठकर नगर घूमने गए थे।
उन्होंने लगातार सात दिनों तक नगर की यात्रा की और तभी से ये यात्रा हर साल निकाली जाती है। वहीं दूसरी तरफ ये भी कहा जाता है कि जब भगवान कृष्ण के मामा कंस ने उन्हें रथ पर मथुरा बुलाया था तो वह सवार होकर अपने भाई के साथ गए थे, तभी से ये रथ यात्रा निकाली जाती है। जगन्नाथ मंदिर की एक और खास बात है, वो ये है कि यहाँ मौजूद तीनों मूर्तियां हर बारह साल में बदल दी जाती हैं। हर बारह साल पर पुरानी मूर्तियों की जगह नई मूर्तियां स्थापित की जाती हैं। खास बात यह है कि मूर्ति बदलने की इस प्रक्रिया के दौरान पूरे शहर में बिजली काट दी जाती है। इस प्रक्रिया के दौरान मंदिर के आसपास का इलाका पूरी तरह से अंधेरा कर दिया जाता है। वहीं मंदिर के बाहर सीआरपीएफ की सुरक्षा तैनात कर दी जाती है। मूर्ति के बदले जाने के वक्त मंदिर में किसी भी आवाजाही पर पाबंदी होती है। सिर्फ वही पुजारी अंदर जा सकता है जिन्हें मूर्तियां बदलनी होती हैं। उस पुजारी की आंखों पर भी पट्टी बंधी होती है। इस पूरी प्रक्रिया के दौरान सिर्फ एक चीज नहीं बदली जाती और वो है ब्रह्म पदार्थ। ब्रह्म पदार्थ को पुरानी मूर्ति से निकालकर नई मूर्ति में लगा दिया जाता है। अब सवाल ये है कि ब्रह्म पदार्थ आखिर है क्या? ब्रह्म पदार्थ के बारे में अब तक कोई जानकारी सार्वजनिक नहीं हो पाई है। बस इतना पता है कि ये मूर्ति का कोई हिस्सा है जो हर बारह साल में नई मूर्ति पर लगा दिया जाता है। एक धार्मिक मान्यता ये भी है कि इस ब्रह्म पदार्थ को जिसने भी देख लिया हो उसकी मौत निश्चित है। मान्यता तो ये भी है कि ब्रह्म पदार्थ को देखने वाले के शरीर के चिथड़े तक उड़ जाते हैं। इसके साथ ही आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.